Hello everyone, welcome to my channel. Bell वाली सब्जियों को लेकर के एक प्रॉब्लम कई लोगों को फेस करनी पड़ रही है और मेरे कमेंट सेक्शन में भी लगातार ये सवाल आ रहा है कि बेलें हमारी लंबी चौड़ी हो गई हैं, बड़ी हेल्दी हैं, लेकिन फ्लावरिंग नहीं हो रही है और अगर फ्लावर्स आ भी रहे हैं तो मेल फ्लावर्स आ रहे हैं। तो आज हम इसी प्रॉब्लम पर बात करेंगे, तो वीडियो एंड तक ज़रूर देखिएगा। और अब मेरी बरसात वाली सब्जियाँ धीरे धीरे तैयार होने लगी हैं, तो साथ साथ आप हार्वेस्टिंग भी देखते जाइए। और देखिए ये बेलों पर फ्लावर्स ना आने की दिक्कत मेरे साथ भी कुछ बेलों पर आ रही है। यहाँ पर देखिए मेरी लॉन्ग बीन्स और तोरई तो तैयार है, आज हम पहली हार्वेस्टिंग करेंगे और तीन चार दिनों में ही इसका सेकंड बैच फिर तैयार हो जाएगा। तो तोरई तो एक ही रेडी थी, तो आज हम एक तोड़ लेंगे और बाकी की तीन चार जो हैं वो बस तीन चार दिनों में रेडी हो जाएंगी। तोरई हालांकि लगी तो बहुत सारी थी, लेकिन सारे के सारे फीमेल फ्लावर्स झड़ गए क्योंकि स्टार्टिंग में ही ढेर सारे फीमेल फ्लावर्स आ गए थे और मेल फ्लावर्स नहीं थे तो पॉलिनेशन नहीं हो पाया। तो देखिए मैंने लौकी, तोरई, कद्दू और करेले के बीज एक साथ ही डाले थे, तो करेले में भी फ्लावरिंग फ्रूटिंग होने लगी है और तोरई तो हम आज तोड़ ही रहे हैं, लेकिन लौकी और कद्दू में अभी फ्लावर्स नहीं आए हैं। तो देखिए बेलों में ऐसा होता है, कुछ बेलों पर तो बहुत जल्दी फ्लावरिंग शुरू हो जाती है, डेढ़ दो फीट की बेल हुई नहीं कि उनमें फ्लावर्स आने लग जाते हैं और उनमें से कुछ पर फीमेल फ्लावर्स पहले आते हैं और कुछ पर मेल फ्लावर्स पहले आते हैं और कुछ बेलों पर दोनों बराबर बराबर संख्या में आने लगते हैं। और कुछ पर फ्लावरिंग काफ़ी लेट होती है, जब तक बेल आठ दस फीट की ना हो जाए तब तक उनमें फ्लावर्स नहीं आते। ये बिल्कुल नेचुरल है, फूलों का लेट आना या जल्दी आना या फिर मेल फ्लावर्स का पहले आना या फीमेल फ्लावर्स का पहले आना, इसका कोई स्पेसिफिक कारण नहीं है कि मैं आपको बता दूं कि इस कारण फ्लावरिंग लेट हो रही है। हाँ, एक ट्रिक हम लोग कर सकते हैं जिससे कि फीमेल फ्लावर्स ज़्यादा आते हैं, लेकिन उससे पहले मेरा ये सजेशन है कि अगर आपकी बेल हेल्दी है तो मैं कहूँगी कि आप वेट कीजिए, बेलों को अच्छे से लंबाई चौड़ाई ले लेने दीजिए। अगर अच्छे से ब्रांचेस आ रही हैं, बेलें लंबी चौड़ी हैं, हेल्दी हैं, तो आप थोड़ा सा वेट करेंगे और फिर देखेंगे कि आगे चलकर फ्लावरिंग ज़रूर होगी। और जितनी बेलें हेल्दी और बड़ी होंगी उतने ही अच्छे हेल्दी और बड़े साइज़ की सब्जियां आपकी बेलों पर लगेंगी। लेकिन अगर आपकी सब्जियों की बेलें काफ़ी बड़ी-बड़ी हो गई हैं और सिर्फ मेल फ्लावर्स ही आ रहे हैं या फिर मेल फ्लावर्स बहुत ज़्यादा आ रहे हैं, फीमेल फ्लावर्स सिर्फ एक दो आ रहे हैं, तब आप ये ट्रिक कर सकते हैं।
तो ये मैं अभी अपनी बेलों पर करके दिखाऊँगी। उससे पहले मैं एक बात आपको हमेशा याद दिलाती हूँ, आज भी बता देती हूँ, क्योंकि कुछ नए व्यूअर्स लगातार जुड़ते जा रहे हैं। तो देखिए बेल वाली सब्जियाँ हैवी फीडर हैं तो हर पंद्रह दिन में आप अपने बेलों को कोई ना कोई खाद ज़रूर दीजिए और हमेशा बड़े साइज़ के कंटेनर में लगाइए। अगर कंटेनर साइज़ आपने छोटा लिया है तो भी ये प्रॉब्लम आती है कि फीमेल फ्लावर्स आ नहीं रहे हैं और अगर आ रहे हैं तो छोटा छोटे फल होकर के झड़ जाते हैं, वो बड़े नहीं हो पाते हैं। तो देखिए, ये हमने आज की हार्वेस्टिंग कर ली है। तो rainy season की सब्जियों की पहली हार्वेस्टिंग आज हमने कर ली है। हाँ मिर्च तो मैंने पहले भी तोड़ी थी एक दो बार। और ये देखिए, ये ढेर सारी मिर्चें हैं, लॉन्ग बीन्स हैं और एक तोरई है। और अब ये हार्वेस्टिंग के बाद लगभग चार दिन बाद की अपडेट है। और अब ये हमारा तोरई का दूसरा बैच टूटने के लिए रेडी है। देखिए, एक यहाँ पर तैयार है और ये तीन यहाँ पर एक साथ लगी हुई हैं। ये देखिए, बिल्कुल रेडी है ये और इन्हें भी मैं हार्वेस्ट करूँगी, आज या कल कर लूँगी। तो देखिए, यहाँ पर अब मैंने तोरई की बेल और लौकी की बेल कद्दू की एक साथ लगाई थी। तो देखिए, तोरई तो हमारी लगने लग गई, एक बार हमने हार्वेस्ट भी कर ली और ये दूसरी बार भी टाइम आ गया। लेकिन कद्दू में और लौकी की बेल में अभी फ्लावरिंग शुरू नहीं हुई है। कद्दू में एक फीमेल, मेल फ्लावर आया है, लेकिन फीमेल फ्लावर्स नहीं है और बर्ड्स काफ़ी सारी आ गई हैं, लेकिन लौकी में अभी नहीं दिखाई दे रहा है कुछ भी। और देखिए कितनी लंबी चौड़ी इसकी बेल हो गई है। तो जब इस तरह की कंडीशन हो आपके बेलों पर कि काफ़ी लंबी बेलें हो गई हैं और फ्लावरिंग नहीं हो रही है या फिर सिर्फ मेल फ्लावर आ रहे हैं, देखिए ये दो फ्लावर खिले हुए हैं और दोनों ही मेल फ्लावर हैं और ये बर्ड्स आई हुई हैं, लेकिन लौकी में अभी बर्ड्स भी दिखाई नहीं दे रही हैं। और यहाँ पर ये देख लीजिए करेले की बेल, करेले की बेल में भी तोरई के जैसे ही बहुत जल्दी फ्रूटिंग होने लगी थी। तो जब आपकी बेलों की इस तरह की कंडीशन है या फिर जिन बेलों में फ्रूटिंग हो रही है उनमें भी किसी किसी ब्रांच में आप देखेंगे कि एक भी फीमेल फ्लावर नहीं होता है, सिर्फ लंबी लंबी ब्रांचेस जाती हैं और फीमेल फ्लावर्स नहीं होते हैं, या फिर आना बंद हो जाते हैं, कुछ फ्रूट लगते हैं और फिर आना बंद हो जाते हैं। तो इस समय पर आप बेलों की पिंचिंग करिए, मतलब जिन ब्रांचेस पर आपको फीमेल फ्लावर नहीं दिख रहे हैं उन्हें आप टॉप से पिंच कर दीजिए, जैसा कि मैं अभी अपने करेले की बेल पर करूँगी। यहाँ पर देखिए जिन ब्रांचेस पर ये फीमेल फ्लावर लगे हुए हैं उन्हें तो मैं रहने दूंगी, लेकिन कुछ ब्रांचेस ऐसी हैं जो इतनी लंबी हो गई हैं और इनमें एक भी फीमेल फ्लावर नहीं है, सिर्फ मेल बर्ड्स ही आई हुई हैं, फीमेल एक भी नहीं है। तो जो इस तरह की ब्रांचेस होती हैं इन्हें आप ऊपर से पिंच कर दीजिए। देखिए जो इसका टॉप है यहाँ से आप तोड़ देंगे तो उसके बाद इसमें से साइड ब्रांचेस निकलेंगी।
और जो साइड ब्रांचेस निकलेंगी, उनमें फीमेल फ्लावर्स ज़रूर आएँगे। और देखिए यहाँ पर ये तोरई की बेल है, ये इस बेल की भी ये वाली ब्रांच काफ़ी लंबी हो गई है। तो और इसमें भी शुरू शुरू में दो तीन फीमेल फ्लावर लगे और उसके बाद अब नहीं आ रहे हैं। तो मैं इसे भी पिंच कर दूँगी और करेले की भी मैं इस तरह से जो भी ब्रांच, जिन ब्रांचेस में फल नहीं लग रहे हैं उन्हें मैं पिंच करूँगी। और कद्दू और तोरई में मैं अभी थोड़ा सा और वेट करूँगी। थोड़े दिन बाद, क्योंकि कद्दू में तो आ, मेल फ्लावर आने ही लगे हैं तो फीमेल भी बस अब दिखाई देंगे दो चार दिनों में। और लौकी में भी मैं थोड़ा सा वेट करती हूँ। अगर दो चार दिनों बाद भी मुझे ऐसा लगता है कि नहीं इसमें फ्लावरिंग हो रही है तो उसके बाद में मैं इसकी बेलों को भी पिंच कर दूँगी टॉप से। और उसके बाद हम वेट करेंगे कि जो सेकेंडरी ब्रांचेज जो हैं वो तेज़ी से बढ़ेंगी और फिर उनमें फीमेल फ्लावर्स आते हैं या नहीं आते हैं। और देखिए, मेरा तो इतने सालों का एक्सपीरियंस यही कहता है कि ऐसा कोई मैजिकल इंग्रेडिएंट इसके अलावा नहीं होता है कि मैं आपको बता दूँ, आप एक चम्मच ये डाल दो दो चम्मच ये डाल दो और आपकी बेलों पर खूब सारे फल आ जाएँगे, ऐसा नहीं होता है। इसका सिर्फ यही तरीका है कि आप बड़े साइज़ का कंटेनर लीजिए, अच्छी मिट्टी बनाइए और आप बेलों पर खाद डालने पर ध्यान दीजिए, अच्छा उन, उसे न्यूट्रिशन दीजिए तो अपने आप फ्रूटिंग नहीं हो, होगी ही। और अगर नहीं होती है, लगता है कि थोड़े कम फीमेल फ्लावर्स कम आ रहे हैं या फिर फ्लावरिंग लेट हो रही है, इस तरह का अगर आपको कुछ लग रहा है, किसी ब्रांचेस से ब्रांचेस निकल रही हैं और फ्लावर्स कम आ रहे हैं, तो आप पिंचिंग कर सकते हैं। और बस इससे ज़्यादा आप बहुत ज़्यादा कुछ नहीं कर सकते। अगर आपने अच्छा खाद डाला है, अच्छी आपकी बेलें बिल्कुल हेल्दी हैं, तो आप थोड़ा सा वेट कीजिए, फ्लावरिंग एंड फ्रूटिंग ज़रूर होगी। और बस ये वीडियो मैंने इसीलिए बनाई ताकि आप लोगों को पता चल सके कि मेरे साथ भी ये प्रॉब्लम होती है। ऐसा नहीं है कि आपकी देख रेख में कोई कमी है, ये बिल्कुल नेचुरल है। बेलों पर फ्लावरिंग होना बिल्कुल नेचुरल होता है। हम लोग सिर्फ उनकी हेल्थ पर ध्यान दे सकते हैं। हम सिर्फ पौधों की हेल्थ को अच्छी करने पर ध्यान दें और उसके बाद फ्लावरिंग फ्रूटिंग अपने आप होगी। कोई इसमें बहुत ज़्यादा कुछ करने की ज़रूरत नहीं होती है। और आप देख सकते हैं मेरी सारी सब्जियों के पौधों पर अब फ्लावरिंग फ्रूटिंग होने लगी है और कुछ एक में नहीं हुई है तो वो भी होने लगेगी। थोड़ा सा मैं वेट करूँगी। तो आज के लिए इतना ही। उम्मीद है वीडियो पसंद आई होगी और पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.